Hello guys, today I will discuss Java expressions, statements and blocks. यहाँ पे देखिए एक टेबल है, इस टेबल पे java expression, statements और ब्लॉक्स का डिफरेंसेस है, ठीक है। तो देखिए पहले यहाँ पे java expressions क्या है। Java expressions consist of variables, operators, literals and methods called Java expressions. Variables, operators, literals और मेथड्स को आप कह सकते हो java एक्सप्रेशन। यहाँ पे एक एग्जाम्पल है, देखिए इस प्रोग्राम पे मैं आप लोगों को आइडेंटिफाई करके दिखाऊंगा java expressions क्या है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे एक वेरिएबल डिक्लेयर हुआ है इंटीजर टाइप, इसको आप कह सकते हो एक्सप्रेशन, ठीक है, ठीक है। उसके बाद देखिए वैल्यू इनिशियलाइज हुआ है इस वेरिएबल पे, तो इसको भी आप कह सकते हो एक्सप्रेशन, ठीक है। यहाँ पे देखिए लिटरल्स, लिटरल्स क्या है, देखिए a इक्वल फाइव जो वैल्यू यहाँ पे इनिशियलाइज हुआ है इसको आप बोल सकते हो लिटरल, लिटरल, ठीक है। तो जो भी वैल्यू आप वेरिएबल पे इनिशियलाइज करोगे, ठीक है, उसको आप इस वैल्यू को आप कह सकते हो लिटरल्स। ये हो सकते हैं string type, long type, double type, किसी भी टाइप हो सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया लिटर। अभी देखिए ऑपरेटर्स, यहाँ पे देखिए एक ऑपरेशंस परफॉर्म हुआ है, एरिथमेटिक ऑपरेशंस यहाँ पे एडिशंस हुआ है, ठीक है। और इसको भी आप कह सकते हो एक एक्सप्रेशन, java एक्सप्रेशन। देखिए यस, ऑपरेशन पे देखिए एडिशन क्या है, इस एडिशन करके यहाँ पे रिजल्ट स्टोर हुआ है और इसको कह सकते हो एक एक्सप्रेशन, ठीक है। और उसके बाद देखिए यहाँ पे एक, अ, मेथड कॉल हुआ है प्रिंट एलन, और प्रिंट एलन के अंदर लिखा है a is larger than b, ठीक है। इस मैसेज को आप बोल सकते हो java एक्सप्रेशन, ठीक है। और मेथड्स कॉल करके भी आप java प्रोग्राम कर सकते हो। प्रोग्राम पे ब्लॉक के अंदर जो भी सिंटेक्स होगा उसको आप कह सकते हो java एक्सप्रेशन। अभी देखिए मैं आप लोगों को स्टेटमेंट्स दिखाऊंगा, java statements क्या है। इन java इस statement is a complete unit of execution. इसका मतलब क्या है, देखिए यहाँ पे मैंने आप लोगों को दिखाया है एक्सप्रेशन, ठीक है, इंटीजर टाइप वेरिएबल ए, और उसके बाद एक सेमीकोलन से यहाँ पे टर्मिनेटेड हुआ है एक्सप्रेशन। जब किसी भी एक्सप्रेशन सेमीकोलन से टर्मिनेटेड होगा तब इसको आप कह सकते हो एक statement, means complete unit of execution, इसको आप कह सकते हो स्टेटमेंट। इसको भी आप कह सकते हो स्टेटमेंट, क्योंकि a इक्वल फाइव और उसके बाद यहाँ पे एक सेमीकोलन से टर्मिनेट हुआ है, इसलिए इसको भी आप कह सकते हो एक स्टेटमेंट, ठीक है। इस लाइन पे देखिए, अ, जो सेमीकोलन से टर्मिनेटेड हुआ है यहाँ से यहाँ तक आप कह सकते हो एक स्टेटमेंट, ठीक है। Result equal a plus B इस एक्सप्रेशन पे सेमीकोलन से टर्मिनेटेड हुआ है तो इसको भी आप कह सकते हो स्टेटमेंट, ठीक है। इसको भी आप कह सकते हो स्टेटमेंट। तो java पे क्या होता है, स्टेटमेंट पे एक्सप्रेशंस होता है, ठीक है। एक्सप्रेशन जब सेमीकोलन से टर्मिनेटेड होगा तब इसको आप कह सकते हो स्टेटमेंट्स, ठीक है। तो यही होता है स्टेटमेंट्स। देखिए यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखाऊंगा expressions क्या होता है। मैं यहाँ पे आप लोगों को एग्जांपल करके दिखाऊंगा। देखिए ए इक्वल फाइव, ठीक है, ए इक्वल फाइव मैं यहाँ पे सेमीकोलन से टर्मिनेटेड नहीं किया, तो इसको आप कह सकते हो एक्सप्रेशन। ये हो गया एक्सप्रेशन, ठीक है। अभी देखिए इस एक्सप्रेशन को मैं सेमीकोलन से टर्मिनेटेड करूंगा, ए इक्वल फाइव और उसके बाद सेमीकोलन से टर्मिनेटेड किया, मींस कंप्लीट एग्जीक्यूशन किया है यहाँ पे सिंटेक्स को। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा स्टेटमेंट, ठीक है, इसको आप कह सकते हो स्टेटमेंट। तो यही होता है java एक्सप्रेशन एंड स्टेटमेंट, ठीक है। अभी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा ब्लॉक। तो देखिए ब्लॉक यहाँ पे a block is a group of statements zero और more that is enclose in curly braces. तो हम लोग जब प्रोग्राम लिखते हैं, क्लास ए लिखते हैं, उसके बाद यहाँ पे देखिए एक कर्ली ब्रेसेस स्टार्ट किया, इस कर्ली ब्रेसेस के अंदर जो भी सिंटेक्स होगा इसको आप कह सकते हो एक ब्लॉक्स। तो यहाँ पे देखिए स्टार्ट हुआ है कर्ली ब्रेसेस, यहाँ से यहाँ तक आप कह सकते हो एक ब्लॉक। तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ ब्लॉक वन, ठीक है। तो ये हो गया ब्लॉक। और उसके बाद देखिए यहाँ पे मेन मेथड डिफाइन हुआ और मेन मेथड पे देखिए यहाँ पे फिर से एक कर्ली ब्रेसेस स्टार्ट हुआ है, यहाँ पे एक ब्रैकेट स्टार्ट हुआ है और यहाँ पे खत्म हुआ है। तो ये कह सकते हैं आप स्टार्ट ऑफ ब्लॉक, ठीक है। इस कर्ली ब्रेसेस को आप कह सकते हो start of block, means starting of curly braces, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक आप कह सकते हो ब्लॉक, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ ब्लॉक, ठीक है। तो इसके अंदर देखिए बहुत सारा स्टेटमेंट्स है, एक्सप्रेशंस है, ठीक है। तो इसलिए मैं यहाँ पे लिखा है a block is a group of statement. आप ग्रुप ऑफ स्टेटमेंट्स को कह सकते हो एक ब्लॉक, ठीक है। ये जीरो भी हो सकते हैं और जीरो से ज्यादा भी हो सकते हैं, ठीक है। स्टेटमेंट ज्यादा भी हो सकते। तो ये होता है java पे ब्लॉक। अगर आप लोगों को कोई भी डाउट होगा java एक्सप्रेशन स्टेटमेंट्स और ब्लॉक के बारे में तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं। तो गाइज आपकी फ्रेंड के साथ शेयर करिए, क्योंकि जब लाइक कमेंट और शेयर करोगे मुझे मोटिवेशन मिलेगा वीडियो अपलोड करने के लिए और ट्यूटोरियल बनाने के लिए। और इसी तरह आप लोग अच्छे अच्छे ट्यूटोरियल और नॉलेजेबल ट्यूटोरियल आप लोगों को मिलेगा। Thank you.